आर्या चानक के बहुत छोटे थे, उनके घर पर मगद के महा माते सटकार आये हुए थे, सटकार के साथ एक जोटसी आया था, आर्या चानक के कुंडली देखकर जोटसी ने कहा, कि इनकी माता जी को, कि तेरा बेटा समराटों का समराट बने गा, उनकी माता जी रोने लगी, आर्या चानक के बाहर खेलते थे, वापिस आये, घर में आये तो देखा, मा रो रही है, उन्होंने पूछा, एक मातरु बख्त बालक की जिग्या सा से पूछा, कि मा क्यूं रो रही है, तो उन्होंने का, हम तो बेटा ब्रामन है, हमारा काम पठर पड़ा था, आर्या चानक के ने पठर उठाए, अपने दाथ पर देमारा, दाथ गिरा दिया, और कहा मा अंग बंग हो गया है, अंग बंग हो गया है, वो समराट नहीं बन सकता, राजा नहीं बन सकता, तुम चिंता न करो, जीवन बर मैं पढ़ूंगा और पढ़ा मैं जीवन बर एक काम करूंगा, समराट बनकर जो काम होता है, वो मैं सिख्षक बनकर करूंगा, और उन्हों ने करा भी, सिख्षक बनकर समराटों को बनाने का काम आर्या चानक क्या ने किया, खूद समराट कभी नहीं बने, आर्या चानक के बहुत छोटे थे, उनके घर प कि इनकी माता जी को कि त Strawberry का Sam Detix बनेगा माता जी रोने लगी आ रे चानक के बाहर खेलते थे वापिस आये घर में आये तो देखा मा रो रही है उन्होंने पूछा ऐक मात्रूबक बालक की जिग्यासा से पूछा कि मा क्यों रो रही है तो उन्हें ने का हम तो बेटा ब्राह्मन है हमारा काम पढ़ना और पढ़ाना है और एक जोट्सी कहकर गए है कि तू समराटों का समराट बनेगा तू ब्राह्मन दर्म का लोब करेगा तो घर के अंदर चटनी पीछने का एक पत्थर पढ़ा था आरिय चानक्यों ने पत्थर उठा है अपने दाथ पर देमारा दाथ गिरा दिया और कहा मा अंग बंग हो गया है अंग बंग हो गया है वो समराट नहीं बन सकता राजा नहीं बन सकता तुम चिंता न करो, जीवन बर मैं पढ़ूंगा और पढ़ानगूंगा, तुझे रोने की जरूरत में एक बच्चा आठ साल का, जिसका भविश्य कहा जाता है कि वो देश का समराट बनेगा वो कहता है मुझे समराट नहीं बनना है, अगर मेरी मा को दूख होता है मेरा काम पढ़ना और पढ़ाना है, मैं जीवन बर ये काम करूंगा समराट बनकर जो काम होता है, वो मैं सिख्षक बनकर करूंगा और उन्होंने करा भी सिख्षक बनकर समराटों को बनाने का काम आरिय चानक्यने किया खूद समराट कभी नहीं बने झाल झाल